मध्य प्रदेश में भारी बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे के दौरान अमरवाड़ा में लगभग 3 इंच बारिश से आम लोगों की मुसीबत बढ़ गई है। यहां की लाडली बहनों ने पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से वीडियो जारी कर अपील की है, जिसमें कहा है कि यहां पर सभी के पक्के मकान बन चुके हैं, लेकिन राजगुरु पिपरिया में अभी तक पक्के मकान नहीं बन पाए हैं। इसलिए शिवराज जी यहां भी जल्दी से पक्के मकान बनवा दीजिए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा, दर्शन और सवारी से लोगों में अच्छे भाव और समरसता का बेहतर संदेश जाता है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि सवारी में बैंड, डमरू दल शामिल होकर विश्व रिकॉर्ड बनाने का प्रयास किया जाना चाहिए। उज्जैन में जिस प्रकार से भव्य रूप में भगवान महाकाल की सवारी निकलती है, वह निश्चित ही विश्व भर के शिव भक्तों के आकर्षण का केंद्र रहती है। मध्य प्रदेश सरकार के जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट का एक्सीडेंट हो गया है। मंत्री सिलावट मंत्रालय में आयोजित बैठक में शामिल होने के लिए लग्जरी फॉर्च्यून कार से जा रहे थे, तभी एक अन्य कार चालक ने तेजी से उनकी कार में टक्कर मार दी। इस हादसे में कोई घायल नहीं हुआ है। मंत्री तुलसीराम सिलावट की ओर से एफआईआर लिखवा दी गई है। मोहन यादव सरकार ने तीन आईएएस अधिकारियों के तबादलों के साथ मध्य प्रदेश में अधिकारियों के अदला बदली का क्रम शुरू कर दिया है। इसमें मंदसौर के कलेक्टर भी शामिल हैं। मंदसौर में किसान के लोट लगाकर जनसुनवाई में पहुंचने के बाद से ही यह चर्चा चल रही थी कि बड़े प्रशासनिक अधिकारियों पर गाज गिर सकती है। मध्य प्रदेश में मोहन यादव सरकार किसानों को लेकर गंभीर और संवेदनशील होने का दावा करती आई है। प्रदेश में किसानों को लेकर सरकार ने हमेशा आगे बढ़कर मदद करने का दावा किया है। केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में उन्होंने बजट समेत कई मसलों को लेकर अपनी बात रखी है। उन्होंने कहा, ये बजट विकसित भारत की नींव रखने का बजट है। इस बजट में किसानों की आज की समस्याओं का और भविष्य में खेती कैसे हो, इस पर ध्यान दिया गया है। बजट में किसानों के महत्वपूर्ण मुद्दों पर ध्यान दिया गया है।